Hello guys, good morning, welcome back to my channel. ये सुबह सुबह का टाइम है, आज स्कूल नहीं है ना, तो हार्दिक जल्दी से उठ गया।
কোৱা এতিয়া।
देखिए अभी साढ़े सात बजे और पापा के ऊपर ऐसे जंप कर रहा है ना, <coughs> एकदम मतलब पेट दुखा के ही सोएगा आज अपने पापा की।
ये देखो गाइस, मैं स्लाइडिंग करने भी जा रहा हूँ पीछे।
तो अभी अभी तक उठे नहीं है, वैसे जाग गए हैं, उठे नहीं है। और हार्दिक सुबह सुबह उठ के ये सब कर रहा है, बदमाशी देख सकते हो। और <coughs> जब भी स्कूल होता है ना, जगाते रहो जगाते रहो, और उठता ही नहीं है।
পূজা।
बट आज स्कूल नहीं है तो देखो ये हालत है। तो यहाँ पे आ, मैं हार्दिक के लिए ब्रेकफास्ट की तैयारी कर रही हूँ। <coughs> उसने बोला कि फूली फूली रोटियाँ खाएगी, मतलब पूड़ियाँ खाने वाला है आज। आ, उसको मैंने पूछा कि आज रोटी खाओगे या पूड़ियाँ, तो उस, उसने मुझे बोला कि मम्मी मुझे फूली फूली पूड़ियाँ खानी है, तो वही बना रही हूँ। अभी खा के चले गए थे, उनके लिए मैंने रोटी बना दी। और रात का बचा हुआ चिकन था, तो रोटी और चिकन अभी खा के चले गए। अभी हार्दिक और मेरे लिए बन रहा है सुबह का नाश्ता। आज स्कूल नहीं गई, एग्ज़ाम ख़त्म हो गया है ना, <coughs> और एल एग्ज़ाम रिटर्न तो फ़िलहाल बाकी है, और एल एग्ज़ाम ख़त्म हो गया तो मैंने सोचा आज नहीं जाते, थोड़ा रेस्ट करते घर में ही। और वेदर भी ठीक नहीं है उतना, इन दिनों क्लाउडी क्लाउडी ही है। तो ये देखिए मेरी टेस्टी टेस्टी पूरी अब बन के रेडी हो गई है। <coughs> और रात का चिकन बचा हुआ था, हार्दिक के लिए भी था और मेरे लिए भी थोड़ा सा था, तो सोचा चिकन के साथ ही खा लेते हैं दोनों। ये है हार्दिक अभी टीवी देख रहा है बैठ के, तो हार्दिक को मैं खिला देती हूँ, फिर हार्दिक को खिलाने के बाद मैं खाऊंगी आराम से। और बाहर में इतनी हवा चल रही है ना, ठंड ठंड, मतलब बाहर जाया नहीं जा सकता। और ये है हार्दिक का पहला बाइट, तो उसको मैं पूछ रही हूँ कैसा लग रहा है, वो बोल रहा है अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। तो उसको खिला लेते हैं, फिर मिलते हैं। और देखिए मेरे घर की हालत ये किसने की, आप लोग गैस कीजिएगा। खाना खाने के बाद मैं कुछ काम कर रही थी मोबाइल का, <coughs> ज़रूरी काम कर रही थी, तो ये देखिए तब तक इसने सारा मतलब खिलौना इधर का उधर कर दिया। उसके बाद वेदर थोड़ा सा धूप निकला हुआ था, आ, मैंने सोचा हार्दिक को थोड़ा सा बाहर आ, खेलने के लिए लेके जाते, तो बाहर आ गया था, आ गए थे हम दोनों।
ঠাণ্ডা বৰষুণ দিলেও বেয়া নহয়।
अंदर की हालत तो ऐसे ही है, और बाहर आ भी जाए तब भी मतलब वो एक जगह बैठता नहीं है।
এটা চামচ
तो मैं उसी को ही चिल्ला रही थी, मेरी आवाज़ अगर सुनते ना आप लोग, कान दर्द कर जाता आप लोग का, इतना ज़ोर ज़ोर से मैं चिल्ला रही थी। मतलब क्या है ना, अभी वेदर ख़राब है, धूप वगैरह नहीं है, तो धूल वगैरह अभी ले तो अच्छा नहीं लगता है ना, बुखार वगैरह होता रहता है।
সেইটো ডাউনলোড কৰি দিয়া যোনটো তোমাৰ ভিডিঅ'ৰ পৰা একো এৰেজ কৰি পেলাই ওলাবলৈ পৰা নাই।
तो ये देखिए अंदर फिर खेलने के लिए आ गए, मैं लेके आ गई थी क्योंकि बाहर हवा चल रही थी।
কি হ'ব তেতিয়া?
और ये मुझे कुछ बात कर रहा है <laughs> कुछ बोलता रहता है ना। तो ये देखिए ये सब करके रखा है, जैसे ऐसा होके रखा है जैसे कोई चोर आया था घर में, और घर की हालत देखिए।
জেগালে থ্ৰ' কৰা জেগালে।
<laughs> तो आ, इन दोनों ने खेला, हार्दिक ने अपनी सिस्टर के साथ खेला थोड़ा टाइम, तो उसके बाद मैंने बोला कि सब कुछ समेट लो, खुद ही तुमने ख़राब की तो तुम ही ठीक कर दो।
আহিবি নে তই ওচৰলে?
<clears throat> तो दोनों मिलके ये सब ठीक कर रहे, देख सकते हो कितनी ख़राब थी पहले और अभी कितनी अच्छी हो गई है जगह।
তুমি উতল বুজা। মই যদি ইফালে পৰা দেখো নহয়, আকৌ কিন্তু বুটলিবলৈ লগাই দিম, শুন, মই কৈ দিছোঁ।
अस्सी परसेंट मतलब नब्बे परसेंट ठीक हो गया, बाकी तो मुझे ही समेटना है, सोफे वगैरह जो कुछ भी है ना <coughs> बाकी तो बाकी तो मुझे ही ठीक करना, बट जो उसने ख़राब की है उसको तो उसी को ही ठीक करना है, तो वही ठीक कर रहा है, देख सकते हो।
এইটো নিয়া, এইটো নিয়া।
और यहाँ पे मैं लंच की तैयारी कर रही हूँ। लंच में आज मैं बना रही हूँ lauki आलू की, lauki आलू टमाटर की ग्रेवी। इसमें टमाटर अभी तक नहीं डाला है, साथ में beans alu बनाए हैं। beans alu तो बहुत ही पसंद है, मुझे भी पसंद है, हार्दिक को भी पसंद है। सिर्फ beans alu थोड़े कुरकुरे हो जाने चाहिए, प्याज थोड़ा ज़्यादा, तेल थोड़ा ज़्यादा और थोड़ा सा ज़्यादा मतलब कुरकुरा होना चाहिए एकदम से, तो अच्छा लगता है ना। और यहाँ पे मेरे lauki आलू और टमाटर की ग्रेवी भी रेडी हो गई, देख सकते हो। मेरी तो ये बहुत ही फेवरेट है। अभी तो ठंड के टाइम में कोई कोई लोग lauki नहीं खाते, बट मुझे तो बहुत पसंद है। <coughs> मतलब फेवरेट है मेरी lauki. हाँ, जब भी घर में lauki आती है तो मैं ग्रेवी बनाती हूँ, lauki की दाल बनाती हूँ। वैसे lauki का वो नहीं खाया हलवा, वो भी बनाते हैं लोग। ये देखिए beans alu की एकदम से भुजिया रेडी हो गई है। तो चलिए हार्दिक को अभी खिला लेते हैं, फिर मैं खाऊंगी। ये देखिए हार्दिक का खाना, तो चलिए खिला लेती हूँ, फिर आप लोगों से मिलते हैं आराम से। <coughs> तो गाइस लंच वगैरह डन हमारा, हार्दिक और मैं ही खाती हूँ ना दोपहर में, तो लंच डन हो गया। आज स्कूल वगैरह नहीं है, आज एग्ज़ाम कल ख़त्म, कल ख़त्म मतलब ऑरल एग्ज़ाम्स ख़त्म हुए हैं कल, तो मैंने सोचा आज स्कूल नहीं भेजती हूँ। वैसे भी वेदर ख़राब ही चल रहा है इन दिनों, बट एग्ज़ाम चल रहा था ना, तो सोम मंगल बुध और गुरुवार को एग्ज़ाम चल रहा था, तो छुट्टी नहीं ली थी। बट आज एग्ज़ाम नहीं है, ऑरल एग्ज़ाम वगैरह ख़त्म हो गया है, रिटर्न एग्ज़ाम के लिए अभी भी दस ग्यारह दिन बाकी है। <clears throat> तो इसलिए सोचा आज नहीं भेजते हैं। हाँ, तो आज सुबह देर से भी उठी हूँ और देर से भी <coughs> ब्रेकफास्ट वगैरह भी की हूँ देर से। और देख सकते हो मेरी खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है। मुझे लगता है जब तक सर्दी रहेगी, जब तक हवा वगैरह चलती रहेगी, तब तक मेरी खांसी सर्दी जुकाम जो भी बोलो सब तब रहेगा ही रहेगा। बट कोई नहीं, हाँ <coughs> सीजन की चीज़ें है, सीजन में ही जाए, सीजन के साथ साथ चली जाएगी। आ, तो आ, वही है, घर में आज थी पूरा दिन फ्री थी। फ्री मतलब क्या, घर का काम रहता है, बाकी बाहर जाने का उतना वो झमेला नहीं है। आ, तो आज है शुक्रवार, कल गुरुवार और सॉरी <laughs> कल शनिवार रविवार, तो तीन दिन थोड़ा बहुत मतलब थोड़ा बहुत क्या, सैटरडे और संडे को आर्ट क्लासेस रहते हैं, बाकी टाइम छुट्टी है स्कूल की इन दिनों। सोमवार से फिर से क्लास है। आ, <clears throat> तो अभी का सीन ये है, लंच हमारा हो गया है, मेरा हाथ दुख गया है मोबाइल पकड़ पकड़ के। <clears throat> Lunch हमारा हो गया है।
लंच में क्या बनाई थी आप लोगों ने देखा ही था। लंच में lauki आलू टमाटर की ग्रेवी बनाई थी और beans alu और ज़्यादा प्याज डाल के उसकी भुजिया बनाई थी। वैसे बहुत ही टेस्टी टेस्टी बना था आज। आ, <coughs> मुझे ये कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। आ, दाल नहीं बनाई थी <laughs> जब हार्दिक के लिए खाना लेके गई थी ना, दाल नहीं बनाई थी ना आज, तो उसको दाल बहुत ही पसंद है। जैसे भी दाल हो उसको दाल बहुत ही पसंद है। मूंग दाल हो, मसूर दाल हो, चना दाल हो, जो भी दाल हो उसको बहुत पसंद है। इसलिए हमारे घर में मैं हार्दिक के लिए दाल बनाती ही बनाती हूँ। तो आज दाल नहीं बनाई थी क्योंकि ग्रेवी बनाई थी ना lauki आलू की, तो उसके साथ चावल ऐसे <clears throat> लगा के खाने में मज़ा आता है। आ तो आज जब हार्दिक के लिए लेके गई थी ना तो मुंह फुला रहा था ऐसे करके कि मम्मी आपने दाल क्यों नहीं बनाई। तो मैंने बोला बाबा ऐसे भी ट्राई करके देखो, बहुत ही टेस्टी बना है आज। सच्ची में दो बाइट उसने लिए, उसके बाद उसके फेस का एक्सप्रेशन देख के मुझे पता चल गया कि उसको बहुत ही अच्छा लग रहा है। और सच्ची मुच्ची में आज का खाना ना बहुत अच्छा बना था। <laughs> और जब भी खाना अच्छा बनता है हार्दिक को दो बाइट देने के बाद वो ऐसा करता है, तो मुझे पता चल जाता है कि खाना बहुत अच्छा बना है, कुछ बोलने की ज़रूरत होती नहीं है। आज भी उसने ऐसा बोला, बोला कि मम्मी बहुत ही टेस्टी बना है, और उसने lauki <clears throat> के साथ अच्छे से खाया और बीन्स तो उसको बहुत ही पसंद है। और ये पहला बच्चा होगा, टचवुड, पहला बच्चा होगा जिसको <laughs> lauki, कद्दू ये सब बहुत पसंद है, बीन्स भी बहुत पसंद है। <coughs> तो उसने अच्छे से खाया, मेरा मन संतुष्ट जिस जितने तक होता है उतने तक उसने खाया, अच्छा लगा, मैंने भी खाया। खा पी के फ़िलहाल बैठ रही हूँ, थोड़ा आप लोगों से बात कर रही हूँ। कैसे हो आप लोग बताइएगा, शेयर करते रहिएगा, मेरी वीडियो तो रोज़ जाती रहेगी। तो गाइज आज का यही रूटीन था आज, और वीडियो आगे नहीं बनाऊंगी। होप कि आप सभी लोग का आज का वीडियो अच्छा लगे। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys, bye bye.